के बाद आपका स्वागत है। अब बात करेंगे मोतिहारी की, जहां पर जहरीली शराब का कहर बरपा है। अभी तक 22 लोगों की मौत हो गई, कई लोग अभी भी बीमार हैं। इलाज करने वाले डॉक्टर्स ने आशंका जाहिर की है कि जहरीली शराब पीने से मौत हुई है। हालांकि प्रशासन पूरे मामले की लीपापोती करने में जुटा हुआ है।
मोतिहारी में जहर जान ले रही, जहरीली शराब मौत बनकर छलकी। तुरकोलिया, सुगौली, पहाड़पुर में कहर, लोग दम तोड़ रहे, सीएम नीतीश नसीहत दे रहे। मोतिहारी में जहरीली शराब मौत बनकर छलकी है। हर ओर चीख चित्कार है। किसी के सिर से बाप का साया उठ गया तो किसी के बुढ़ापे का सहारा खत्म हो गया। तुरकोलिया से लेकर सुगौली और पहाड़पुर तक जहरीली शराब ने कहर बरपाया है। मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। कई लोग इलाजरत हैं। गांव में भी कुछ लोग जहरीली शराब पीने का दावा कर रहे हैं।
उ अइलन ओने कारी गेलन का दूध गहूँ दौलन आ ओनही लोग पियौला पोइजन आ उहाँ से अइलन आ कहत रहन जे नेहैलन आ कहत रहन जे हमर आँख भारी भेल बा। आ हमर आ कपार आँख ना लौकता।
खाली आँख के बतावत रहनी खाली आँख।
तमाम जानकारी के साथ हमारे सहयोगी रजनीश मोतिहारी से लाइव जुड़ चुके हैं। रजनीश, मोतिहारी में जिस तरीके से मौत का आंकड़ा बढ़ा, 22 लोगों की मौत बताई जा रही है, क्या कहें वाकई जो प्रशासन है वो लीपापोती करने का काम कर रहा है? क्योंकि परिजन कह रहे हैं, डॉक्टर्स जिन्होंने इलाज किया वो कह रहे हैं कि शराब पीने से कहीं ना कहीं मौत हुई है। तो ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि वाकई क्या लीपापोती करने में जुटा हुआ है प्रशासन?
देखिए प्रीति, अभी हम जहां पे मोतिहारी के तुरकौलिया में है और तुरकौलिया का ये लक्ष्मीपुर है गांव, और सिर्फ लक्ष्मीपुर गांव में यानी जहां हम हैं अभी, यहां पे पांच लोगों की मौत हुई है, जबकि तुरकौलिया की बात कर ले तो दस लोगों की मौत हुई है। और इस तरीके से बाईस लोगों की मौत जो है हो चुकी है और पंद्रह सोलह लोग जो है अभी इलाजरत है, जिसमें पाँच छः लोग अभी इस गांव के भी इलाजरत हैं। और जो प्रशासन की ओर से आंकड़े हैं वो दस है और उनके अनुसार इसी तरीके चौदह चौदह जो मौत की खबर है और दस जो है वो इलाजरत है। देखिए ये जो बगल में घर है, यहाँ पे भी पूरा मातम का माहौल है इस पूरे गांव में। और ध्रुव भगत का ये ध्रुव पासवान का ये घर है और ठीक इसके आगे अशोक अशोक पासवान, और दोनों लोगों की मौत हो गई है, उम्र तीस साल और चालीस साल। और ये परिजन है और जो ध्रुव पासवान है उनकी बेटी की शादी थी पंद्रह तारीख को अगले महीने में, और इसको लेकर यहाँ पे तैयारियाँ जो है वो चल रही थी, लेकिन जो भी पैसा जमा पूंजी थे जो बेटी की शादी के लिए थे वो इलाज में खर्च हो गए और बावजूद इसके जान नहीं बची। और इसी तरीके से सामने एक नहर है, एक मौत वहाँ पे हुई है, दो यहाँ पे, और ठीक लक्ष्मीपुर ये जो 50 कदम आगे चौराहा है उससे आगे एक मौत हुई है और एक ठीक हमारे कैमरे के पीछे, तो कुल मिलाकर पांच मौत जो है यहाँ पे हुई है। और इस तरीके से अगर देखें तो आंकड़ा जो है अलग-अलग जगहों पे इसी तरीके से वो है। और इसके अलावा हरसिद्धि में मौत हुई है, इसके अलावा जो दूसरे आसपास के जो पहाड़पुर रघुनाथपुर जो जगह है तमाम इन जगहों पे भी मौत हुई है। और देखिए लोग जो है किस तरीके से परेशान हाल है और जो सिम्टम थे वो वही थे, और जो पेट में दर्द से लेकर और आँख की रोशनी जाना, और इसको लेकर जब आनन फानन में शुरू में देखिए जो चूँकि शराबबंदी है बिहार में, लिहाजा कोई ये स्वीकार करना नहीं चाहता शुरू में कि वो शराब पिए है, चूँकि सज़ा हो जाएगी, तो लिहाजा इससे बचते रहे। और यही वजह है कि जब मामला बढ़ता चला गया उसके बाद ये बातें सामने आई, और यही वजह है कि प्रशासन भी शुरुआत में जो है इस मसले को इस तरीके से शराब को लेकर न स्वीकारते हुए डायरिया की बातें जो हैं वो कही गई। कुछ लोगों से हम बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे एक महिला है, इनके छोटे भाई थे जो ध्रुव ध्रुव पासवान है, कैसे क्या हुआ?
उ हॉस्पिटल में लेके गए रहे लोग तो हमनी के तर खबर गेल तो आईनी तो हॉस्पिटल में भर्ती रहे लोग तो पर डेट क गे रहन। आ पैसा का चलते उ निकालस ना बोलू जिंदा है जिंदा है। तब जाके वो बेर खानी सी टी एस भेल तो आयल कागज, तब ओमे लिखा रहे खत्म, तब लोग खाला कैलक तब उ निकललन पैसा छोड़स ना, पैसा जमा कीजिए तब ले जाइए।
तो आपके गांव में और कितने लोगों की मौत हुई है?
एगो वही जिनके बहन जवार बाड़न उहो घर में के बाड़न तो उहो डेट कर गेलन। एने एगो चमार हन उहो डेट कर गलन, एने एगो ओने नाहर तर हन उहो डेट कर गलन। चार आदमी ई बा लोग आ एगो ओने का दुन हन।
सामने नहर पे पांच लोग, तो पांच लोग जो हैं यहाँ पे निधन जो है वो हो चुका है।
जी।
इसके अलावा इस गांव से अभी छः सात लोग जो हैं उनकी भी स्थिति गंभीर है और उनका इलाज जो है वो चल रहा है। और कुछ यहाँ पे लोग हैं उनसे हम जान लेते हैं कैसे क्या हुआ था गांव में।
देखिए सर, हम बता सकते हैं कि देखिए एक ही रोज चार रोज मौत हुआ है, तो ये तो शराबे पीने से हुआ है।
बाकी क्या बताएँगे हम लोग, एकाएक उन लोगों के पेट में दर्द हुआ, हम लोग इलाज के लिए गए, हम लोग तो जानकारी नहीं था कि शराब पिए क्या गए, लेकिन बाद में तो पुष्टि हुआ कि शराब पीने से हुआ है। दूसरा क्या हुआ, एक रो, एक रोज में चार मौत हुई है तो शराबे पीने से नहीं हुई है, ऐसे बीमारी थोड़ी है जो एक एक दिन में चार आदमी मर जाएगा। शराब पिए थे लोग सब।
तो ये कुछ वस्तु स्थिति है प्रीति, और ये गांव और आसपास के गांव जो हैं यहाँ भी मौत का आंकड़ा है और इस तरीके से देखें तो 22 मौत जो है वो हो चुकी है। और परसों जो ये पूरा मामला जो है शुरुआत जो हुई थी और उसके बाद कल तक मौत हुई। और इस तरीके से अब ये बड़ा सवाल है कि आखिर शराबबंदी है तो फिर शराब आ कहाँ से रहा है, बिक कैसे रहा है, लोग उसको कंज्यूम कैसे कर रहे हैं। पुलिस प्रशासन की दावेदारी अपनी जगह है, लेकिन ये बात लगातार विपक्ष भी उठाती रही है और इस तरीके से सामने भी आता रहा है। जब जब कोई बड़ा मसला मामला होता है तो फिर कार्रवाई की बातें होती है, कुछ छापेमारी होती है और फिर मामला वही है कि सब जगह सुलभ तरीके से शराब जो है वैध अवैध अवैध तरीके से उपलब्ध है, लोग इसे पी भी रहे हैं। लेकिन उसमें अगर जहरीली शराब या इस तरीके का मामला आता है स्थानीय स्तर पर पैसा बनाने को लेकर जिस तरीके से,
रजनीश, बड़ा सवाल यहाँ पर यह भी खड़ा होता है कि सिस्टम में आखिर खामी कहाँ है, और सीधे तौर पर सीएम नीतीश कुमार ने नसीहत नसीहत तो दी थी कि जो शराब पिएंगे वो मरेंगे, दूसरी ओर उन्होंने ये भी कहा था कि एक्शन लिया जाएगा, कार्रवाई होगी। बिहार में पूर्ण शराबबंदी की बात लगातार कही जाती है, लेकिन हालात फिलहाल वैसे ही बने हुए हैं। इससे पहले कई जिलों से ऐसी तस्वीरें निकलकर सामने आई है। प्रशासन क्या वाकई नींद में सोया हुआ है? यही वजह कि ऐसी घटनाएं लगातार हो रही है और सिस्टम की खामी को, लापरवाही को छुपाने के लिए महज लीपापोती की जाती है, नसीहत दी जाती है।
हाँ देखिए प्रीति, अभी यहाँ पे अब जो गांव के लोग जो मृत्यु हुई है जिनकी, अब वो जो जिस तरीके से अंत्येष्टि होती है उसके बाद जो जो कर्म होते हैं उसको लेकर यहाँ पे लोग, पूरे गांव के लोग जो हैं वो इकट्ठे हैं। और जहां तक शराब की बात है, सरकार की दावेदारी की बात है, पुलिस प्रशासन की बात है, दावेदारी हमेशा होती है, लेकिन जिस तरीके से शराब उपलब्ध है और हर जगह ये मिल रहा है, लोग इसे कंज्यूम भी कर रहे हैं और जब बड़ी घटना के तौर पे जब मामला सामने आता है तो फिर प्रशासन की किरकिरी होती है, सरकार की किरकिरी होती है, लिहाजा कुछ छापेमारी की बात या फिर धरपकड़ की बात और इसके अलावा भट्टियां जो है अवैध फिर मिलने लगते हैं, उसको तोड़ने की बात होती है, मद्य निषेध विभाग जो है वो जागृत होता है और उसके बाद फिर मसला वही ढाक के तीन पात और बदस्तूर ये सिलसिला जो है वो जारी है। लेकिन जिस तरीके से ये पूरा मामला जो है, खासतौर पे अभी मोतिहारी का, इससे पहले आप देखेंगे सारण का, इससे पहले वैशाली, नालंदा और कई सारे जो जगह है बिहार में अलग अलग जगहों पे।
जब बड़ी घटना सामने आती है तो फिर निंद्रा तंद्रा जो है वो टूटती है प्रशासन की और फिर मामला वैसे ही हो जाता है। लेकिन जो परिजन है, पीड़ित परिवार है और जिस तरीके से पैसे जुगाड़ करके बेटी की शादी को रखे थे, ऐसे ही ये पूरा जो इलाका है हरिजन बस्ती है, लोग गरीब तबके के हैं, मजदूरी करते हैं और गेहूं की कटनी हो रही थी अभी, उसमें पूरे दिन मजदूरी के तौर पे काम करके पैसे इकट्ठा।
रजनीश, बिल्कुल देखिए, और वाकई ऐसे मामले प्रशासन की जो नींद, गहरी नींद में वो सोए हुए हैं, इसको उजागर करते हैं और जो तमाम दावे वादे किए जाते हैं उसकी पोल खोलते हुए नजर आते हैं। शुक्रिया रजनीश आपका तमाम जानकारी साझा करने के लिए। चलिए फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही, नमस्कार।